Hi everyone my name is Vishal Sharma और आप लोग मुझे इस बार देखोगे बिग बॉस हाउस में अपने कंटेंट क्रिएट करते हुए, जो मेरा सबसे फेमस कंटेंट है टॉक्सिक गर्लफ्रेंड वाला। इस बार भी मैं उसी चीज़ को आगे बढ़ा रहा हूँ, उसमें कुछ नए पार्ट्स लेकर आ रहा हूँ कि किस तरीके से मैं अपने रिलेशनशिप वाले पार्ट को और अच्छे से दिखा पाऊँ कॉमेडी वे में। जो दर्द है लोगों का ना, उसको मैं दिखाऊँगा इस बार अपने कॉमेडी वे में। आर्टिस्ट की दुनिया में देखिए मेरी जर्नी स्टार्ट हुई थी बहुत ज़ीरो से। जब मैंने 2012 में स्टार्ट किया था यूट्यूब, उसके बाद ना हुआ ये था कि अ, मैंने सोचा कि एक वीडियोस बनाते हैं हम लोग, क्योंकि छोटे मोटे वीडियोस जो है उस टाइम पे वाइन्स का ज़माना चल रहा था। आपने सुना होगा बीबी की वाइन्स, तो ऐसे देखकर जो है मैंने भी ऐसे बहुत सारे क्रिएट कर लिए थे उस वक्त पे। तो अ, मैंने सोचा कि चलो एक वीडियोस बनाते हैं अपने कॉलेज वालों के साथ में मिलके। तो मैं हूँ माखनलाल से पास आउट, जो कि उससे पहले मैं क्रिएट करता था वीडियोस, बट मैं इतना ध्यान नहीं देता कि नॉर्मल बना लिया तो बना लिया, चल गया तो चल गया। बट फिर मैंने एक वीडियो बनाया, मैंने कहा एक काम करते हैं, फिफ्टीन सेकेंड का वीडियो बनाते हैं, उस पर व्यूज़ आते हैं तो हम लोग उसको सेकंड पार्ट बनाएंगे उसका। तो हम लोगों ने वीडियोस बनाया और उसके ऊपर टोटल तेरह या चौदह व्यूज़ थे उस वक्त पे। तो पाँच छः सात तो जो है मेरे दोस्त लोग जो मेरे साथ में थे उस वक्त पे उनके थे, और एक दो तीन जो दूसरे पता नहीं कहीं से आ रैंडमली आ गए होंगे। तो अब हमारा ये था कि हम लोग हंड्रेड व्यूज़ का टारगेट लेके चल रहे थे, बट हंड्रेड व्यूज़ तो हुए नहीं। हमने कहा कि एक काम करते हैं कि ठीक है अगला बना के देखते हैं, शायद इसके ऊपर हो जाए। बट उसके ऊपर भी सेम था। ऐसे करते करते हमने कम से कम पच्चीस तीस वीडियोज़ बनाए, बट वो सेम था कि सौ से ऊपर बढ़ नहीं रहे थे। एंड फिर उसके बाद जो है आ, मैंने उन वीडियोस के साथ में एक चीज़ ये करी कि एक काम करते हैं, क्यों ना थिएटर ज्वाइन करते हैं, क्योंकि क्योंकि मुझे लग रहा है कि भाई आ, ये चीज़ें नहीं हो रही हैं। तो यहाँ पे बहुत आ, एक नामी इंसान है अहमद खान, जिनके साथ में मैंने थिएटर स्टार्ट किया फर्स्ट। तो उसके बाद मैंने वो मेरा नेशनल सबसे पहला था, वो मेरा नेशनल था, क्योंकि लोग यूजुअली लोगों को ना पाँच छः साल लग जाते हैं क्योंकि वो नेशनल नहीं है, लेकिन मेरा पहला ही शो नेशनल था बॉलीवुड एक्टर अहमद खान के साथ में। तो वहाँ से मुझे थोड़ा सा एक हाइप मिला, वन परसेंट, उसको मैं वन परसेंट काउंट करूँगा क्योंकि इतना नहीं। तो उसके बाद फिर जो है मुझे सेकंड मिला, वो भी जो है अच्छा खासा नेशनल था। दो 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 नेशनल मैंने कर लिए थे, और जो बाकी लोग थे जो पाँच पाँच छः छः साल से कर रहे थे कि यार हम लोग अभी तक नेशनल पे छोड़ो, अभी स्टेट तक नहीं पहुँचे, तुमने फर्स्ट जो है नेशनल कर लिया। अब वो जैसे भी करके, बट वो सारे सेकंड लीड रोल में थे और अच्छे कैरेक्टर्स थे। तो उन कैरेक्टर्स के साथ में आ, मैंने कुछ और इम्प्रोवाइज़ किया कि और क्या नेक्स्ट कर सकते हैं, कैसे उसको बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि उनकी जो स्क्रिप्ट होती है वो बेसिक होती है, अब उसमें एक्स्ट्रा एड ऑन करना है वो हमारा पार्ट होता है, और वो आता है ऑब्जर्वेशन से। तो उस वक्त पे तो ऑब्जर्वेशन इतना अच्छा नहीं था, क्योंकि कंटेंट बनाना, अपने कैरेक्टर को और ज़्यादा चेंज करना बहुत डिफ़िकल्ट। तो उसके बाद आ, मुझे मिल गया दूरदर्शन का एक सीरियल। तो हुआ ये था कि आ, मैं उस वक्त पे कर रहा था कि आ, यहाँ पे दूरदर्शन में एक नाम था कि अगर इसको तो दूरदर्शन में एक नाम था कि भाई अगर आपको यहाँ पर काम करना है तो आपको इस बंदे से बात करनी पड़ेगी। और वो बंदा पिछले छः महीने से मेरे ही नेशनल में जब जिस नेशनल शो में जो कर रहा था उसमें साथ में वो मेरे साथ काम करता और मुझे बाद में मालूम चला। फिर उन्होंने मुझे ऑफ़र किया कि आप जो है हम लोग ये वाला सीरियल बना रहे हैं तो आप इसमें करोगे। तो उन्होंने सेकंड लीड रोल जो है वो मेरे को दिया। और फिर उसके बाद मैंने दर्पण झूठ नहीं बोलता, जो कि एक दिल्ली का बहुत ज़्यादा फेमस दूरदर्शन में चलता है, जो कि उस टाइम पे शायद प्राइम टाइम में आता था आठ बजे, उसमें मैंने काम किया। फिर उसके बाद मैंने क्रिएशन स्टार्ट किया। एक प्राइवेट रेडियो स्टेशन के अंदर मैंने एज ए इंटर्नशिप ज्वाइन करी। उसके बाद फिर जो है वहाँ से मैंने क्रिएट करना स्टार्ट किया कि कंटेंट क्या होता है, फिफ्टीन सेकेंड थर्टी सेकेंड के कंटेंट। रेडियो में देखा कि यार ये लोग बोलते कैसे हैं, वो सारी चीज़ें मैंने रेडियो से सीखी। बिग बॉस की जर्नी का मैं अगर बताऊँ आपको तो मेरी एक फ्रेंड है जो कि इन्फ्लुएंसर्स के ऊपर किताब लिख रही हैं। वो आने वाले शायद पाँच छः साल लगेंगे उस किताब को आने के लिए। तो उस इन्फ्लुएंसर्स बुक के अंदर जो है मेरा एक ज़िक्र है छोटा सा। उन्होंने टीवी के ऊपर ऐड चल रहा था कि अगर आपको अपना जो है तकदीर बदलनी है तो आप जो है कलर सोशल स्क्वाड ज्वाइन कर लीजिए। तो मैंने ज्वाइन कर लिया। अब उसने मुझे लिंक भेजा कि आप इसमें फॉर्म फिल कर दीजिए। बट जब उसने मुझे भेजा तो छः बजे लाइंस क्लोज होने वाली थी, लेकिन उस वक्त पे पौने छः पर मुझे वो लिंक मिला। मैंने अपने दोनों फ़ोन से ट्राई किया, बट किसी एक से भी जो है वो हुआ नहीं था, क्योंकि वो सर्वर इशू की वजह से। फिर उसके बाद जो है वो जैसे तैसे करके कलर्स टीवी के पास पहुँचा। तो ये जो प्रोसेस चला मेरा छः सात महीने का, तो फर्स्ट राउंड तो उनका मेल आया मेरे पास कि आपका ऐसा ऐसा है। मुझे लगा कि ठीक है फेक होगा। मैंने कहा उस टाइम पे ये चीज़ें चल रही होती हैं, तो मैंने कहा ठीक है एक कर लेते हैं। तो मैंने उन्होंने कहा कि सेकंड राउंड आपका जो है फोर्टी फाइव डेज़ या थर्टी डेज़ बाद होगा, क्योंकि जो प्रोसेस उनका थोड़ा सा स्लो होता है। तो जब प्रोसेस पूरा हो गया कंप्लीट, तब भी मुझे यकीन नहीं हुआ कि ये लोग मुझे सच में बुला रहे हैं। तो उनका कॉल आया कि आपको जो है मुंबई बुला रहे हैं। तो मैंने कहा ठीक है। तो मैंने अपने घर वालों को, मैंने कहा मैं घर वालों को बताऊँ कैसे, क्योंकि मेरे घर वालों को ये वीडियो वाला पार्ट बिल्कुल नहीं मालूम था उस वक्त पे। तो मैंने कहा मैं काम करता हूँ, जिस दिन मुझे मुंबई जाना होगा उसी दिन सुबह बैग उठाते हुए मम्मी को बोल दूँगा मैं मुंबई जा रहा हूँ। तो मैंने कहा नहीं यार, मेरे कहा कपड़े वपड़े ये सारी चीज़ें पैक करनी होगी, वो मम्मी करती हैं यूजुअली। तो मैंने मम्मी को बताया मम्मी आ, मुझे वो कलर्स वाले बुला रहे हैं। बोले कौन कलर्स वाले? मैंने कहा वो जिस पे आप बालिका वधू देखती थी वही लोग मुझे बुला रहे हैं। बोले एक मिनट, वो तुम्हें क्यों बुला रहे हैं? मैंने कहा मम्मी ये तो मुझे नहीं पता है वो लोग मुझे क्यों बुला रहे हैं, लेकिन अब बुला रहे हैं क्योंकि मुझे भी नहीं मालूम था वो लोग किस तरीके का कंटेंट मुझसे क्रिएट कराने वाले हैं कि क्या करने वाले हैं। तो मेरे घर वालों के ऊपर से, सर के ऊपर से बातें जा रही थी। अब जैसे तैसे करके उनको मैंने समझाया, कन्विंस किया कि वो लोग ऐसा ऐसा है। तो जब तक मैंने सलमान खान को अपने आंखों के सामने नहीं देख लिया, तब तक मुझे यकीन नहीं हुआ कि जो है ये लोग सच चल रहा है। मतलब हो हो रहा था कि या तो हो सकता है मेरे साथ कोई प्रैंक कर रहा है, कोई मजाक हो रहा है या कुछ हो रहा है। एंड फिर उसके बाद जब मैंने सलमान खान को अपने सामने देखा, मैंने कहा नहीं ये ठीक है। मैंने मम्मी को फ़ोन लगाया, मम्मी हाँ सब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना, सलमान खान सामने ही खड़ा हुआ है।
एंड ऐसे करके जो चीज़ें हैं वो वहाँ से स्टार्ट हुई। मैं बिग बॉस के अंदर हूँ एक दिन के लिए, चौबीस घंटे के लिए जो है मैं उसको देखा मैंने वहाँ पर अंदर रूम, घर के अंदर जो माहौल है, घर के अंदर का माहौल इस बार बहुत ख़तरनाक होने वाला है, क्योंकि जो थीम है जिस तरीके से सेट की हुई है वो एक नेक्स्ट लेवल है। हर बार से इस बार का 2017 का जो सीज़न होगा ना वो काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस बार जो है तीन कपल और ग्यारह सिंगल्स आने वाले हैं, तो इस बार एक अलग धमाका होगा। और आपको फिर पता ही है कि मेरा जो टॉक्सिक गर्लफ्रेंड वाला पार्ट है उसमें मैं और आग लगाने वाला हूँ। टॉक्सिक गर्लफ्रेंड मैं आपको बताऊँ, इस पार्ट को मैंने कैसे निकाला था। मेरी एक फ्रेंड थी, उसका रिलेशन बहुत टॉक्सिक पे चल रहा था, हालांकि मैं किसी रिलेशनशिप के अंदर नहीं हूँ। <laughs> तो मैंने कहा यार, तो मैंने उसको ऑब्जर्व किया, उस वो मुझे चीज़ें बताती थी कि ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है, तो मैंने उसी के ऊपर जो है कंटेंट क्रिएट कर दिया। वो कंटेंट जो है पहला बनाया वो चल गया। फिर मैंने उसके पार्ट्स उतार दिए टॉक्सिक गर्लफ्रेंड और टॉक्सिक बॉयफ्रेंड वाले की रिलेशनशिप के अंदर क्या प्रॉब्लम्स होती है उसको मैंने अपने फ़नी वे में दिखाना स्टार्ट कर दिया। सलमान खान से बातचीत में आपको बताऊँ, ऐसे यूजुअली कोई बात नहीं हुई, क्योंकि जिस टाइम हम लोग वहाँ पहुँचे तो सलमान खान, नोरा फतेही और काफ़ी और भी जो लोग थे वो बहुत सारे, क्योंकि ऑफिस की जो पार्टी थी ये फर्स्ट जब मैं मुझे पार्टी में बुलाया गया जब ये करने के बाद में, तो एक झलक दिखला जा वाली उस टाइम पे पार्टी हो रही थी, तो जब मैं मिला था, क्योंकि बिग बॉस वाला पार्ट एक डेढ़ महीने बाद का था, तो सलमान खान के हाथ में कप था <laughs> और वो वॉक करते हुए वहाँ पर बात कर रहे थे। जिस तरीके जो आपने देखा है ना, जिस तरीके से आपने टीवी पर एज इट इज़, बस ये था कि लाख गुना ऐसे जब लाइव देखा मैंने तो ज़्यादा अच्छा लग रहा था। स्ट्रगल तो ऐसा देखिए मुझे नहीं लगता कि कोई चीज़ स्ट्रगल थी मेरी लाइफ में, क्योंकि ना मैंने हर एक पार्ट को एंजॉय किया है। अगर मेरे पंद्रह व्यूज़ भी थे ना तो मैंने उसको भी एंजॉय किया कि फिफ्टीन व्यूज़ हैं यार, मैं मैंने हमेशा पॉजिटिव वो किया है कि अभी अगर दो तीन मिलियंस मेरे इसमें व्यूज़ आते हैं तो वो नॉर्मल लगता है मेरे को, मुझे और चाहिए। मतलब मूवी और वेब सीरीज़ में जाने का मेरा कोई सीन नहीं है। और काफ़ी सारे लोग जो हैं अभी बात कर रहे हैं कि मैं as a contestant Bigg Boss में जा रहा हूँ, तो मैं बिल्कुल भी अभी उस चीज़ के लिए प्रिपेयर नहीं हूँ कि मैं बिग बॉस हाउस के अंदर एज अ कंटेस्टेंट जाऊँ।